नमस्कार मैं विशाका ठाकुर स्वागत है आप सभी का 3.0 TV में पेश है आज की मुख्य खबरें Ethereum Merch से पहले Cryptocurrency ने किया Flat Trade 20,000 डॉलर से उपर रहा Bitcoin ED ने Chinese Loan Apps के साथ संबंध के मामले में कसा एक और Crypto Firm पर शिकन रहा महराश्रा नए भूमी दस्तावेजों को सुधारने के लिए करेगा Blockchain का इस्तिमाल Formal Senate टेस्टिमनी से पहले Crypto के साथ बने हुए है SEC Chair Gensler American Treasury द्वारा Blacklist Bitcoin addresses की है इरान, ransomware, हमलों से जुड़े होने की आशंका Sam Bankman-Fried ने FTX Malling Fund को acquisition के लिए किया लीड Tesla ने नई Cyber Whistle को किया launch, सिर्फ Doge Coin के जरीए हो सकती है खरीदी SEC ने शिकागो Crypto Capital पर दायर किया मुकदमा कर्मचारियों पर है अवैद रूप से BXY token बेचने का आरो गुरुवार को खुद समय के लिए निर्धारत एतिहासिक Ethereum Merge event से पहले साबधानी के बीच US stocks के marginally higher closing को track करते हुए cryptocurrency ने flat trade किया वहीं Bitcoin को 20,100 डॉलर से उपर trade करते हुए देखा गया डाव जोन इंडास्ट्रिक लावरे 0.10% की बढ़ध के साथ रात भर के trade में US stocks ने मामूली बढ़ध दर्ज की जबकि S&P 500 में 0.34% और NASDAQ में 0.74% की बढ़ध देखी गई अगस्ट में retail inflation के पछले आम consensus estimates के बढ़ने के बाद से investors Federal Reserve के rate stance से साबधान रहना जारी रखते हैं कुरुवार को आंकडों से पता चलता है कि अगस्ट के लिए US producer price index annual और महीने दर महीने दोनों basis पर गिर गया जो साल में अंत में retail inflation में नर्मी की ओर इशारा करता है अन्वल PPI घटकर 8.7% versus 8.9% की अपेक्षा पर आ गया है जबकि monthly PPI ने खीमतों में 0.1% की कमी और 0.1% की बढ़त की उमीदों को दिखाया है इन सब के बीच Bitcoin हाल ही में पिछले 24 घंटों में 0.5% नीचे आते हुए अराउंड 20,150 डॉलर्स पर ट्रेड किया जबकि ETH को उसी समय के दारान 2% उपर जाते हुए अराउंड 1,620 डॉलर्स पर ट्रेड करते हुए देखा गया वहीं दूसरे में जो आल्ट कोईन्स को मिक्स ट्रेड करते देखा गया डिरेक्टरेट ओफ इंफोस्मेंट ने क्रिप्टो फर्म HPZ टोकन के ओफिसेज में चाइनीज लून अप्स के कथित लिंक के कारण तलाशी दी है सोसिस के मताबिक जांच मनी लॉंडरिंग आक्ट के तहट की जा रही है ED ने अब तक 16 जगों पर तलाशी ली है ROC हैदराबाद ने इस साल की शुरुवात में HPZ टोकन के खिलाफ केस रेजिस्टर किया था HPZ टोकन की एक स्कीम के तहट प्रोमोटर्स ने ये दावा करते हुए करोडो रुपे कलेक्ट किये कि फंड्स का उप योग क्रिप्टो करंसी को माइन करने के लिए किया जाएगा लेकिन उन्होंने इसका पालन नहीं किया ये ध्यान देने योगे है कि कई दूसरे क्रिप्टो करंसी फर्म विशेश रूप से क्रिप्टो एक्सचेंज जैसे कॉइन डीसी एक्स, कॉइन स्विच कुबेर, वजिर एक्स और दूसरों की एडी द्वारा PMLA के तहर जार्ज की गई है लेकिन कॉइन स्विच कुबेर के को फाउंडर आशीश सिंगल ने इस बात से इंकार किया है कि ये जाज मनी लॉडरिंग के कारण हुई थी इंडियन स्टेट ओफ महराश्रा में यूलान प्रॉपर्टीज के डॉक्यूमेंट को रिवांप के लिए ब्लॉक्शेन तकनीक का इस्तिमाल करेगा टेक्नोलोजी का इस्तिमाल करने का उनका में मोटिव इंडस्ट्री पाजिसिपेंस के बीच विश्वास पढ़ाना और धोखा धड़ी के मामलों को कम करना है महराश्रा के रेजिस्ट्रेशन और टेकनिंग डेपार्टमेंट के इंस्पेक्टर जेनरल श्रवन हार्दिकर ने एक कॉन्फरेंस में घोशना की कि उन्होंने अपन ना शुरू कर दिया है जो उनके लिए मददगार हो सकता है हार्दिकर ने कहा कि ब्लॉक्षेन पाइलेट बैंक और दूसरे अलग-अलग मौट केच कमपनी इसके साथ शुरू हो चुका है जोसमें कई फेमस असोसियेशन शामिल हैं उन्होंने कहा कि इन और्गनाइजेश ने अपना रुख दोर आया कि जादातर क्रिप्टो करंसी सेक्योरिटीज हैं और उन्हें कुछ कपासिटी में रेगुलेटर के साथ रेजिस्टर होना चाहिए रेपोर्टों में कहा गया है कि उनके कमेंट्स बैंकिंग हाउसिंग और अर्बन अफेर्स की यूए सेनिट क से पेश होने से पहले एक डॉक्यूमेंट का हिस्सा दी गैंसलर ने कहा कि क्रिप्टो इंटर्मेडियरीज को ऐसी सी और कॉमोडिटी फ्यूटर्स ट्रेडिंग का मिश्रण दोनों के साथ एक दिर रेजिस्टर करने की आवशक्ता हो सकती है और पहले से ही डूएल रेजि और एहमद खती भी अग्हादा से जुड़े थे चिन पर इरान के इस्लामिक रेवोलुशनरी गार्ड कॉप्स में काम करते हुए रांसम्वेर के क्रियेशन और डिस्ट्रिबूशन में भाग लेने का आरोप है ट्रेजरी ओफिशियल्स की एक प्रेस रिलीज के अनुसार व्यक्ति एक हाकर समू का हिस्सा है जो रांसम्वेर का इस्तेमाल हॉस्पिटल्स ट्रांस्पोडेशन कांपनीज और स्कूल्स को टागिट करने के लिए करता है जस्टिस डिपार्टमेंट ने दावा किया है कि व्यक्तियों ने सैंकडों अमेरिकी व्यवसाओं में सेंद लगाई और उनमें से कई में रांसम्वेर फिलाए हैं जुसमें अमेरिकन इंफ्रस्ट्रक्शर एंटिटीज भी शामिल थी अमेरिकी सरकार के अधिकारियों ने प्रतिबंदों की घोशना करते हुए तीन लोगों पर हाकिंग से संबंधित अपराधों का आरोप लगाया ह कोईन डेस्क ने मामले से परिशिद एक व्यक्ति का हवाला देते हुए बताया कि साम बैंक्मेंट फ्राइड के लीड वाली क्रिप्टो कारंसी एक्स्टेंज एफ्टी एक्स पोटेंशल एक्विजिशन के लिए फंड जुटा रहा है एफ्टी एक्स के फाउंडर बैंक्मेंट फ्राइड क्रिप्टो मार्किट्स में हालिया हार के बावजूत इस साल की शुरुआत में फंड जुटाने के एक राउंड के दौरान 32 बिलियन डॉलर के सेम वालुएशन पर नजर गड़ाए हुए है FTX retail trading platforms के साथ साथ कई possible takeover candidates को evaluate कर रहा है अगर acquisition की बात्षीद विफल हो जाती है तो fundraising plans को समाप्त किया जा सकता है Electronic vehicle manufacturer Tesla अपनी futuristic cyber truck series से inspire होकर एक नई cyber whistle पेश कर रही है Limited edition cyber whistle एक premium collectible है जिसे polished finish के साथ medical grade stainless steel से बनाया गया है Whistle में added versatility के लिए integrated attachment feature शामिल है सभी sales final है और products को 4-6 हफतों के अंदर ship करने की उमीद है उसके ओपर Tesla को buyers को सिर्फ dogecoin में pay करने की आवशकता है Price tag 1000 doge या लगभग $60 है Taxes और shipping doge price में शामिल है Tesla के CEO Elon Musk meme currency के एक prominent supporter रहे हैं जिन्होंने पिछले साल दावा किया था कि dogecoin payment के लिए bitcoin से बहतर है US Securities और Exchange Commission ने बुदवार को Chicago based एक crypto investments company और तीन employees पर कते तौर पर cryptocurrency में $1.5 million बेचने के लिए मुकदमा दायर किया है जो की investments regulator के साथ register नहीं थे Complaint के अनुसार Chicago crypto capital के owner Brian Amo और salesman Darcus Oliver Young और Albert Elliot ने 100 investors को BXPY token नाम के crypto बेचें जिन में से कई के पास कोई prior crypto experience नहीं था Complaint में कहा गया है कि उन्होंने ओन investors को गुमरा किया कि वे token को कैसे संभाल रहे है SEC ने group पर US Securities Law के violation में unregistered brokers और fraudsters के रूप में काम करने का आरोप लगाया है दरसल ये उन्हें crypto securities के offering से रोखना चाहता था आज के लिए फिलाल इतना ही मैं विशाका आप से फिर मिलूंगी ऐसी ही ताज़ा अपडेट्स के साथ तब तक के लिए देखते रहेए 3.0 TV कर 100 के कर 20 अचा आप के लिए सेमेश के तिय अचा। के लिए मुपर्ण विए सेमе प्ल न झाल झाल